Factually Wrong और Incorrect खबर दिखाई जा रही है मैं साफ करना चाहता हूँ कि मेरा नाम Enforcement Directorate की किसी भी Complaint में एक Accused के तौर पर या एक Suspect के तौर पर कहीं नहीं है Accused और Suspect तो छोड़ दीजिए बत और Witness भी मेरा नाम कहीं नहीं है लेकिन पूरे देश भर में सुभा से प्रचार किया जा रहा है News Channels के माद्यम से कि नजाने मुझे अभ्यूक्त के तौर पर Accused के तौर पर Char Sheet में Enforcement Directorate ने मेरा नाम शामिल करकर कोट में दायर किया गया ये सरासर गलत है